दोस्तों आजकर लोग फिल्मों से जाद़ वेफ सीरीज के दिवाने हो रहे हैं तो वही MX Player पर वेफ सीरीज आश्रम के बाद प्रकास ज्जाकी एक और नई वेफ सीरीज आ रही है जिसका नाम है बुलिटीज दोस्तों इस वेफ सीरीज में सनी लेउनी और उनके साथ करिश्मत करना भी मुखे किरदार में नजर आने वाली हैं जिसमें कि दोनों ही जबर जबस्त एक्सेन करती हुई नजर आएंगी जी हाँ दोस्तों अगर आपने भी इस वेफ सीरीज का ट्रेलर देखा है तो वीडिय दें कि सनी लेउनी को भारतिय मनोरंजन इंडरस्ट्री में लाने का सारा क्रेडिट आलिया भट के पिता महस भट को जाता है सनी लेउनी के इंडरस्ट्री में कदम रखने से मुंबई के ओसी वारा और माड़ा कॉंप्लेक्स में फॉन सिनिमा की इतनी बड़ी इंडरस्ट एक ही फिल्म के छे तुकड़े हैं जिस तरह है इससे पहले जेल 15 और डेंजरस के हो चुके हैं फिल्म जिन दर्सकों के लिए बनी है उनको मिल भी गई है लेकिन सिनिमा के हिसाब से इस फिल्म को देखना और इस पर अपना मांसिक तनाव लगाना और टाइम लगाना वे फु सबसे सरी लेवनी को अब रिटार्मेंट ले लेना चाहिए दिपक तिजोरी को यह ध्यान में रखना चाहिए कि शूटिंगे दोरान उनकी नजर चाहें कहीं भी हो लेकिन केमरे की नजर चारों तरफ है करिश्मा तन्ना और विवेक वास्वानी को भी फिल्म में वदोर कल कारवदनामी के अलावा कुछ हासिल नहीं हुआ दोस्तों हमारी तो यहीं सलाह है कि इस वेफ सीरीज को ना देखना ही सेहत के लिए अच्छा होगा 40 साल की होने वाली सनी लेवनी को भी पता है कि अब उनकी उम्र हो चुकी है अपने लुक्स और होटने से वो जितना भी कमा सकती थी कमा चुकी है फिल्म में सनी टीना के किरदार में है जहां वो एक एनर राई बन कर आती है जहां उनकी मुलाकात लोलो से होती है लोलो मिशन में है और मिशन में उसे भरष्ट ग्रह मंतरी और इसके साथियों के इरादों का परदफास करना है टीना उसका साथ देती है दोनों मिलकर फिल्म में चुप चुपा कर मिशन को अंजाम देते हैं तो दोस्तों आपको कौन सी वेफ सीरीज जादा पसंद है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक करें शेर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें